mk education चैनल में आपका स्वागत है। हम दिखाते हैं सरकारी विभाग की लेटेस्ट खबरें व आदेश। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन को कर ले सेलेक्ट ताकि सबसे पहले हमारी जानकारी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच।
चार प्रतिशत बढ़ेगा महंगाई और आठवां वेतनमान पर बड़ी अपडेट जाने समस्त कर्मचारी। कर्मचारियों को जुलाई में मिल सकती है गुड न्यूज, सैलरी में भारी वृद्धि संभव, जाने डीए और एथ पे कमीशन पर नया अपडेट। केंद्र सरकार द्वारा साल में दो बार जनवरी और जुलाई में कर्मचारियों पेंशनरों के डीएडीआर की दरों में संशोधन किया जाता है, जो कि एआईसीपीआई इंडेक्स के छमाही के आंकड़ों पर निर्भर करता है। जनवरी 2024 से 4 प्रतिशत डीए बढ़ाया गया है, जो जून तक लागू रहेगा। अब अगला डीए जुलाई 2024 में बढ़ने का अनुमान है। केंद्रीय कर्मचारियों पेंशनरों को लोकसभा चुनाव के बाद बड़ी सौगात मिल सकती है, जिससे सैलरी भत्ते और पेंशन में फिर उछाल देखने को मिल सकता है। खबर है कि नियम के तहत अगला डीए जुलाई में बढ़ना है। अगर इसमें तीन
चार प्रतिशत की वृद्धि हुई तो ये तिरपन चौवन प्रतिशत पहुँच जाएगा। यदि इसे शून्य किया गया तो फिर सैलरी का नया स्ट्रक्चर लाया जा सकता है या फिर केंद्र सरकार आठवें वेतन आयोग पर कोई बड़ा फैसला ले सकती है। यह अनुमान इसलिए लगाया जा रहा है क्योंकि अब तक श्रम मंत्रालय द्वारा एआईसीपीआई इंडेक्स के फरवरी मार्च के आंकड़े जारी नहीं किए गए हैं।
जुलाई में चार प्रतिशत बढ़ेगा महंगाई भत्ता या होगा शून्य। दरअसल केंद्र सरकार द्वारा साल में दो बार जनवरी और जुलाई में कर्मचारियों पेंशनरों के डीएडीआर की दरों में संशोधन किया जाता है, जो कि एआईसीपीआई इंडेक्स के छमाही के आंकड़ों पर निर्भर करता है। जनवरी 2024 से चार प्रतिशत डीए बढ़ाया गया है, जो जून तक लागू रहेगा। अब अगला डीए जुलाई 2024 से बढ़ाया जाएगा, जो जनवरी से जुलाई 2024 के एआईसीपीआई इंडेक्स के आंकड़ों पर निर्भर करेगा। जनवरी में अखिल भारतीय सीपीआईआईडब्ल्यू में शून्य दशमलव एक अंक की वृद्धि हुई और यह एक सौ अड़तीस दशमलव नौ पर रहा और डीए का स्कोर 50 पार हो गया है। लेकिन अब तक फरवरी मार्च के अंक जारी नहीं हुए हैं, जिसके चलते भ्रम की स्थिति बन गई है। अगर चुनाव के बाद एक साथ आंकड़े जारी होते हैं और अंकों में वृद्धि होती है तो डीए 50 प्रतिशत से बढ़कर तिरपन प्रतिशत या चौवन प्रतिशत तक पहुंच सकता है। अगर अंक जारी नहीं होते तो केंद्र सरकार के नियम डीए 50 प्रतिशत होने पर शून्य हो जाएगा, लागू किया जा सकता है। इसके बाद डीए की गणना शून्य से शुरू होगी या फिर सैलरी को लेकर नया फॉर्मूला लाया जाएगा या फिर अगला वेतन आयोग लागू करने पर विचार करना होगा। हालांकि इसकी संभावना कम है क्योंकि संसद में कई बार सरकार स्पष्ट कर चुकी है कि अगले वेतन आयोग को लेकर कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है।
क्या चुनाव के बाद लागू होगा आठवां वेतन आयोग? अब तक श्रम मंत्रालय द्वारा एआईसीपीआई इंडेक्स के फरवरी मार्च के अंक जारी नहीं हुए हैं, जिसके चलते भ्रम की स्थिति बन गई है और लोकसभा चुनाव के बीच आठवें वेतन आयोग को लेकर एक बार फिर चर्चाएं तेज हो चली है। हाल ही में Indian railway technical supervisor association IRTSA ने कार्मिक मंत्रालय को एक पत्र लिखा है, जिसमें कर्मचारियों के लिए आठवें वेतन आयोग एट्थ सेंट्रल पे कमीशन के गठन की मांग की है।
फेडरेशन एआरएफ ने भी सरकार के सामने आठवें वेतन आयोग के गठन की मांग रखी है और कैबिनेट सचिव को पत्र भी लिखा है। इस पर अंतिम फैसला केंद्र सरकार को लेना है। हालाँकि सरकार कई बार कह चुकी है, फ़िलहाल इस पर कोई विचार नहीं है और न ही कोई प्रस्ताव विचाराधीन है। चौवन प्रतिशत डा या एथ पे कमीशन लागू होने पर कितनी बढ़ेगी सैलरी? अगर जुलाई में फिर चार फ़ीसदी महँगाई भत्ता बढ़ाया जाता है तो सैलरी में दस हज़ार से पाँच हज़ार रुपये की बढ़ोतरी होगी। इसके साथ ही भत्तों में भी संशोधन किया जाएगा। इसका लाभ एक करोड़ कर्मचारियों पेंशनरों को मिलेगा। अगर डीए शून्य किया जाता है और 10 साल के पैटर्न के अनुसार आठवां वेतन आयोग लागू किया जाता है तो चौवालीस दशमलव चार चार फ़ीसदी सैलरी बढ़ेगी। इससे पहले सातवां वेतन आयोग 2013 में गठित हुआ था, जबकि इसकी सिफारिशें 2016 में लागू हुई थी। ऐसे में अनुमान है कि 2026 से नया वेतन आयोग लागू करने पर विचार किया जा सकता है। अगर लोकसभा चुनाव 2024 के बाद नई सरकार इस मांग को मानती है और आठवें वेतनमान आयोग को लागू करती है तो देश के एक करोड़ बारह लाख कर्मचारियों और पेंशनर्स को सीधा लाभ मिलेगा। सैलरी के साथ पेंशन में भी बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा।